खबरों में बने राने के लिए देखते रहें केनन मीडिया सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हाँ पैल आइकन दवाना ना भूलें राजे सबा संसद बिरेंदर सिंग डूमर खा की जी हाँ बिरेंदर सिंग डूमर खा ने एक पेशकश की थी अपने बेटे को टिकेट दिलाने के लिए कि उनका इस्तीफा ले लिया जाए और उनके बेटे को टिकेट दे दी जाए इस बार जो विधान सबा के चुना हुए उ उन्होंने इस्तीफे की पेशकश की थी जिसके एवेज में ये देखा जा रहा था कि राज्य सभा में हरियाना के मताबिक जो है वो कई सीटे खाली हो जाएंगी तो अन्ने किसी का नमबर आएगा लेकिन ये भूल है ये राजनिती है एन समय पे कुछ भी बदलाव हो सकता है और उनका इस्तीफाब मनजूर नहीं हो रहा है तो इसी चर्चा के साथ हमारे साथ मौजूद है हमारे सीनियर पतरकार और राजनितिक विशेश गया परमौद शर्मा जी शर्मा जी क्या है पीछे का सच देखिए अरुन भाई आपने बिल्कुल सही कहा विरंदर सिंग जी अमेशा बड़ बोली रहे हैं उन्होंने सबसे पहले एक बड़ी बात जो हांकी थी उन्होंने कहा था कि राजनिति चोड़ रहा हूं और बिजेपी में पूरे रियाना में गूमोंगो उन्होंने कहा था कि वो 55 सीटें पर टिकट बाढ़नेगे अब जो हमारे पास सबसे म अंबर को उचाना में एक जंसभा की अपने कारेकरताओं को कहा कि तुमने मेरी मिसेज को और आदिया और 48,000 के बड़े नतर से ही आ रही है अब तुम अपने बच्चों को उस बागडी दुसें चुटाला से ही लगवाना और मैंने राजस्पा से इस्तिफा दे दिया है अ हरियाना में हर जगा ये बात थी की विरंदर सिंग ने इस्तिफा दे दिया है बीजेपी में रजसपागी सीटों के लिए उपचना होगा और बीजेपी में तीन दावेदार भी मुक्रूप से आये थे कि जाट नेता की सीट खाली होने पर तीन जाट नेताओं ने अपना अंदर खातिय दावा भी दिखा दिया था जिसमें जो है हरियाना बाजपाग एड्यक्स सुबास बराला जी पूर मंतरी कैप्टन मिनु जी और पूर मंतरी ओम प्रकास धंखर जी तीनों जो है नेताओं में मारा मारी थी को रजस्पा में जाएगा लेकिन यहां तो कुछ तूथी हो रही थी क्योंकि विरंदर शिंग घुद शांशत थे उनकी धरमपतनी विधायक थी और वह अपने लड़के को शांशत का एलेक्शन लड़वाना चाहती थी उननने सांशत का एले बड़ने से पहले उनने काकिम में जो है अपने जोहार्जवाज की शीट से रि ओस दिन का बत्ता पीछे से हमेशा जी ए दोजार मसमें चुछ री व्रेंदर Chief घी उचाना विदानस्भाचे चुनवार गए से बाग सिंग शातर से तो बाग सिंग शातर से एलेक्शन आड़ने के बाद उन्होंने देखाए उन गिराजती जो है बिल्कुल खतम हो गई थी अर्याना कॉंग्रेस में दो गुरूप बन गए थे जाट नेता गरूप में चोदरी वपंदर सिंग उड़ा जो ततकालनी जनलाल और विरंदर सिंग तिनो समिल थे लेकिन बता जा रहा की सुधिव विरंदर सिंग ने अपने नेतिरतों में उसको जो है दिली में रज़ा प्रकास से बात करके उसको जो है कांग्रेस में समिल करवाया ततकालिन जो गणपरशेद के यूआप रेजिडेंट थे एक पूरे परदान डॉक्टर राजंदर सर्मा जो इसार के निवासी थे उन्होंने राजंदर सर्मा जो है उसमें करांतिकारी छातर नेता थे और एक पूरे अरियाना में रोजगार के नाम पर और अगरिकल्चर स्टुडेंट के नाम पर एक बहुत बड़ा मोमेंट चला था उन्हेंने एक पदियात्रा निकले दिशार से दिली तक तो उन्हें अपना नेत्रित्व जो है लोगों में युवा में उनका एक परभाव था चुद्री विरेंदर सिंग ने राजेंदर सर्मा से बात की और उस समय हर्याना युव विरजवार संग्ठन उसको अपने अंडर ले लिया और कुर्शेत्रा उन्वस्टी के पूरो परधान उदेवीर सिंग कुनिया कोस्ने वजग बनाया गया और राजेंदर सर्मा उसके अध्यक्स बने और एक दरजन एक्चेयू, एमड्यू और केयू के पूरो परधानों को उसमें परदेश कारेकाणी में सामिल कर दिया गया उसके बाद कारेकाणी बढ़ाए गई और सभी जलों के परधान बनाये गई लगों 57 नेता को इसमें सामिल किया गया और युवाओं के नाम पर तोदिव रेंदर सिंग ने एक बड़ी संगोष्टी की हिसार में मुक्यतिती के रूप में एक उर्षेत्तर में उसके बाद जो है बहुत बड़ी रेली वी सुनिपत में युवाओं की एक फत्याबाद में ततकालेन मुक्ह मंत्रियों परिया चुटाला को लगा कि युवाओं जो है खिलाप होते जा रही है तो उस समें दोस्तों मैंने आपको पहले बता कि कैसे पैंसिंगी शुरुआत होई तो फर्मूला पता है कि एक बार मेरे आत्वसत पाई तो मैं रियाना से बिरोज़गारी दूर कर दूँगा उन्होंने कहा था कि मैं युवा मंतराले में एक ओवर्सीज विभाग बनाऊंगा और सभी आईटाई पोल्टेक्निक और इंजिरिंग के चात्रों को विदेश बेच जूँगा वो विभाग भी बना उसमें एक दर्शन जे कम चात्र जवा विदेश जा पाई और ये जो है मामला टंडाई में पड़ गया और तो छोड़िये दोस्तों जो उस समय के उस संग्ठन के एक दर्शन से जादा साथी थे वो भी बिरोजगार रह गए चोद्री वरिंदर सिंग ने उनकी मदद ने की और संग्ठन को अपने नाम पर योज कर लिया उसके बाद चोद्री वरिंदर सिंग जी ने इलेक्शन हार गए राजिसभागी राजिनित्य की मुका देखते ही भाजपा में से ले गए भाजपा में केंदर मंत्री बने और अब जो है चोद्री वरिंदर सिंग ने का कि बात जो है वाव में बिल्कुल जूठी तेर रही थी क्योंकि उन्होंने ही पिछले मेने ही निदानी में मंत्री रंजीत सिंग की अजक्स्ता में एक करेकरम हुआ था उन्होंने दस लाग रुपे देने की गोशना की थी पूरो मुख्यमंत्री ने भी अपने जो है पूरो मुख्यमंत्र सिंग उड़ा ने भी चंडिगट सीट अपने आवास पर भी यह बात कई थी कि रियाना में राज्यसभागी तरफ दो सीटे ही खाली होंगी तो इस परकार हम आपको पता सकते हैं कि चोड़ी विरेंदर ने हमेशा ही युवाओं के साथ सलकपट किया है अपनी राज्यती के लिए जो हमें साथ जूट और बिड़बर वल्मपनी की राज्यती की है यह बिल्कुल जूटा की चोड़ी विरेंदर सिंगे राजवागी शीट से इस्तिफाए दिया है वह आज ही तारिक में संसद है और संसद के मिनने वाले से भी सुधा है और बत्तों का फैदा उठा रहे है